दोस्तों स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। और गाइस आज हम बात करेंगे monocef 1 ग्राम injection के बारे में। तो गाइस बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जिनकी पहली पसंद होती है monocef 1 ग्राम injection, यानी ये अपनी अलग-अलग पोटेंसी में आता है। और हम बात करेंगे monocef के injection के बारे में, जिसका बेसिक जो साल्ट होता है वो Ceftriaxone होता है। गाइस Ceftriaxone इसके अंदर एक्टिव साल्ट होता है और ये Ceftriaxone से injection बनाया जाता है। तो चलिए जान लेते हैं इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और ये किस तरह की medicine होती है। दोस्तों अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो ये bacterial infection को ट्रीटमेंट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। गाइस इसका जो यूज़ है वो बैक्टीरिया को मारने के लिए, यानी बैक्टीरिया की वजह से जो भी बॉडी के अंदर Infection होती हैं, जो कि बैक्टीरिया कॉज होता है, तो उनको ठीक करने के लिए ये medicine यूज़ की जाती है। दोस्तों monocef इसका ब्रांड नेम होता है, जबकि अगर हम इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर Ceftriaxone होता है। दोस्तों Ceftriaxone एक एंटीबायोटिक medicine होती है और ये अपने जेनरिक नेम Ceftriaxone injection के नाम से भी मार्केट में आता है। गाइस ये आरएक्स medicine है, यानी प्रिस्क्रिप्शन वाली medicine है। रेड, रेड स्ट्रिप आप यहाँ देख सकते हैं, तो कभी भी आपको खुद से नहीं लेनी है। जान लेते हैं ये किस तरह से काम करती है। तो ये बैक्टीरिया जो बॉडी के अंदर हो जाते हैं और ये बैक्टीरिया के अगेंस्ट वर्क करके इनको ख़त्म करने का काम करती है। दोस्तों ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम medicine होती है, तो बैक्टीरिया की वजह से जो भी Infection होता है बॉडी के अंदर उसको ट्रीटमेंट देने का काम करती है। साथ ही दोस्तों अगर हम इसका अगला यूज़ देख लें तो ये टाइफॉइड फीवर के लिए भी काफ़ी प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी जब किसी पेशेंट को टाइफॉइड फीवर की समस्या हो जाती है तो उनके लिए भी डॉक्टर के द्वारा ये medicine दी जाती है। दोस्तों अगर हम इसके डोजेस जान लें तो डोजेस की बात अगर हम कर लें तो आप देख सकते हैं कि ये अपनी अलग-अलग पोटेंसी में आता है। ये 1 ग्राम, 500 mg, 250 mg, तो ये इसकी अलग-अलग डोजेज़ होती हैं जो कि पेशेंट की बीमारी यानी उसकी डिसीज़ के अकॉर्डिंग दी जाती हैं। साथ ही जो पेशेंट को डिजीज़ होती है उसको डायग्नोज करने के बाद डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं और इसको जनरली आईवी रूट से दिया जाता है और साथ ही साथ इसका इंट्रामस्कुलर भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से होता है, आपको कभी भी खुद से नहीं लेना होता है। तो गाइस Ceftriaxone injection एक एंटीबायोटिक medicine होती है जो कि बैक्टीरिया को ख़त्म करके रोगी को ठीक करने का काम करती है। I hope दोस्तों ये जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, वीडियो पसंद आ गया होगा। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आगे भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो मिलते रहें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।